नमस्कार दोस्तों, गुड इवनिंग। चलिए हम लोग शुरू करते हैं आज का सेशन। और कल हम लोग देख लिए थे सौरमंडल से संबंधित जितने भी आपका फैक्ट थे, सारे फैक्ट को हम लोग देख लिए हैं। आज यहाँ पर हम लोग इसके जितने भी प्रश्न हैं, है ना, जितना भी प्रश्न महत्वपूर्ण बनता है उसको हम लोग यहाँ पर देखेंगे। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का क्लास। और इससे पहले हमारे चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इसका पीडीएफ आपको मिल जाएगा हमारे Teligram चैनल पर, career point by mukesh sir. आप Teligram चैनल सर्च कीजिएगा, वहाँ पे आपका इसका पीडीएफ उपलब्ध हो जाएगा। कल हम लोग सौरमंडल के बारे में पूरा यहाँ पर अध्ययन कर लिए, पूरे विस्तार से इसको हम लोग देखे थे। आज इसका हम लोग देखेंगे प्रश्न और उत्तर जो महत्वपूर्ण बनते हैं। तो चलिए देखते हैं आज का प्रश्न उत्तर क्या है। ये सभी चीज़ कल आपको बता दिया गया था, सारा चीज़, है ना, ग्रहण, चंद्र ग्रहण। कल काफ़ी इम्पॉर्टेंट आपका सेशन था। कल आपका डेढ़ घंटे का क्लास चला था, ठीक है, क्योंकि डेढ़ घंटा, क्योंकि ये वीडियो काफ़ी बड़ा हो गया था कल और थोड़ा जल्दी जल्दी उसको किया गया था, लेकिन कोई भी चीज़ आपको छोड़ा नहीं गया था, काफ़ी अच्छे तरीके से आपको बताया गया। एक दो बार उसको देख लीजिएगा तो पूरा सौरमंडल आपके दिमाग में आ जाएगा। और यहाँ पर आज प्रश्न उत्तर हम लोग लगा लेते हैं, तो फिर ये सौरमंडल आपका आराम से क्लियर हो जाएगा, कोई भी दिक्कत नहीं है। अगले क्लास में यानी कि कल हम लोग पढ़ेंगे दूसरा चैप्टर, और कल का जो चैप्टर है वो मैं आपको लास्ट में बता दूंगा कि कल आपको क्या पढ़ना है। अगर आप लोग रिवीजन कर लेंगे तो और अच्छी बात है, है ना, क्योंकि कल हम लोग पढ़ने वाले हैं ग्लोब, ठीक है, कल हम लोग पढ़ेंगे ग्लोब। आज हमारा सौरमंडल यहाँ पर समाप्त हो जाएगा। चलिए यहाँ पर हम लोग प्रश्न उत्तर देख लेते हैं। लगभग यहाँ पर पचास प्रश्न यहाँ पर देखेंगे लगभग, ठीक है। चलिए आज का पहला प्रश्न, पहला प्रश्न क्या कह रहा है कि हमारा सौरमंडल निम्न में से किस प्रकार की आकाशगंगा का भाग है। देखिए हमारा जो सौरमंडल है वो आकाशगंगा का भाग है, ये तो आपको पता है, ठीक है। और लाखों करोड़ों आकाशगंगा मिलकर के एक आपका गैलेक्सी का निर्माण करता है, ठीक है। तो देखिए हमारा जो ये ये आकाशगंगा है, ये जो सौरमंडल है, ये आकाशगंगा का जो भाग है ये कैसा है, तो ये सर्पिलाकार है। आपको बताए थे इसकी जो आकृति कैसी है, तो सर्पिलाकार इसकी आकृति है, ठीक है, यानी कि सांप की तरह, है ना, इसीलिए इसको सर्पिलाकार बताया गया है। और आप देखिएगा, आप आपको ये देखने, आपको छत पर चढ़ करके अगर आप आसमान में देखते हैं, आकाश में देखते हैं, तो आपको ये देखने को भी मिल जाएगा, ठीक है। ये वाइट वाइट आपको धूल की तरह देखने को मिलेगा। दूसरा यहाँ पर सवाल कह रहा है कि सूर्य का वह बाह्यतम भाग जो सूर्य ग्रहण के दौरान दिखाई पड़ता है क्या कहलाता है। आपको बताए थे कि जब सूर्य पूर्ण सूर्य ग्रहण लगता है दोस्तों, है ना, जब पूर्ण सूर्य ग्रहण लगता है तो क्या होता है, पूरा सूर्य क्या होता है आपका ढक जाता है, पूरा सूर्य आपको ढक जाता है पूर्ण सूर्य ग्रहण के टाइम पे, ठीक है। पूरा सूर्य ग्रहण क्या हो, पूरा सूर्य क्या हो जाता है आपका, ब्लैक हो जाता है, ठीक है। लेकिन जो किनारे वाला जो भाग होता है, है ना, जो आपको किनारे वाला जो भाग होता है वो क्या होता है, चमकते रहता है, कैसा, रिंग की तरह चमकते रहता है, उसको कहा जाता है आपको कोरोना, ठीक है, उसको क्या कहते हैं, कोरोना कहते हैं। तो ये आप याद रखिएगा, ठीक।
चलिए नेक्स्ट प्रश्न है आपका थर्ड नंबर, कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा युग्म ग्रहों के द्रव्यमान के घटते क्रम को दर्शाता है। आपको बताए थे कि जो हमारा ग्रह है आठ टोटल ग्रह है और ये द्रव्यमान के अनुसार घटते क्रम में आपको आठों ग्रह को बताया गया था, ठीक है। तो ये आप याद रखिएगा, ठीक। कौन कौन से द्रव्यमान के अनुसार घटते क्रम आठों ग्रह थे? तो सबसे पहले था आपका बृहस्पति, फिर शनि, फिर वरुण, फिर अरुण। बृहस्पति था, फिर शनि था आपका, बृहस्पति, शनि, वरुण और अरुण। ये देखिए चार यहाँ पर दिया गया है और इसके बाद चार कौन कौन से होंगे? तो ये पांचवा जो है आपका पृथ्वी है, है ना, पांचवा है आपका पृथ्वी, उसके बाद आ जाएगा आपका शुक्र, ठीक है, उसके बाद आ जाएगा शुक्र, उसके बाद आ जाएगा आपका मंगल, और मंगल के बाद आ जाएगा आपका एक बचा आपका बुध। सबसे छोटा ग्रह यही है बुध। तो ये तो हो गया आपका किसके अनुसार, द्रव्यमान के अनुसार। और एक पूछा जाता है सूर्य से दूरी के अनुसार, तो दूरी के अनुसार भी याद रखिएगा। तो दूरी के अनुसार क्या हो जाएगा, सबसे पहले क्या होगा आपका बुध, है ना, सबसे पहले बुध होगा, फिर आपका शुक्र होगा, ठीक है, शुक्र के बाद क्या होगा पृथ्वी, है ना, पृथ्वी होगा, उसके बाद क्या होगा आपका मंगल, ठीक है, और यही मंगल के बाद क्या होगा आपका बृहस्पति हो जाएगा, ठीक है, मंगल के बाद आपका बृहस्पति, ठीक है, बृहस्पति के बाद हो जाएगा शनि, शनि के बाद हो जाएगा अरुण, और अरुण के बाद हो जाएगा वरुण, ठीक है। तो ये आठ ग्रह हैं और मंगल और बृहस्पति के बीच में क्या है, क्षुद्र ग्रह है, है ना, बहुत सारे छोटे छोटे ये ग्रहों के टुकड़े हैं, उसी को कहा जाता है क्षुद्र ग्रह आपका, ठीक है। चलिए क्लियर हो गया। नेक्स्ट प्रश्न है आपका चार नंबर, निम्न में से किस वर्ष प्लेटो का ग्रह का दर्जा समाप्त कर दिया गया था? जी हाँ, पहले जो ग्रहों की जो संख्या थी वो थी आपकी नौ, लेकिन 2006 ईस्वी में प्लेटो को ग्रहों की संख्या से क्या कर दिया गया, बाहर कर दिया गया। क्यों? क्योंकि इसका जो कक्षा था ना वो दूसरे ग्रहों के कक्षा में प्रवेश कर जाता था, इसके वजह से इसको ग्रह की मतलब श्रेणी से इसको बाहर कर दिया गया था। आंसर हो जाएगा आपका 2006 ईस्वी। नेक्स्ट है आपका फाइव नंबर प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा जो कथन है वो सही नहीं है। बताइए कौन सा कथन यहाँ पर सही नहीं है। प्रश्न है कि प्रश्न था कौन सा कथन सही नहीं है। ऑप्शन देखिए, कह रहा है कि पृथ्वी पर जीवन के विकास में सूर्य का योगदान है। बहुत अच्छा, है ना, बिना सूर्य के योगदान के हम लोग यहाँ पर रह ही नहीं सकते हैं, है ना, तो सूर्य का तो बहुत बड़ा योगदान है। दूसरा ऑप्शन क्या कह रहा है, पहला तो सही हो गया। दूसरा कह रहा है कि सूर्य के अंदर नाभिकीय विखंडन की क्रिया होती है। भैया यहाँ पर गलत हो गया, नाभिकीय विखंडन नहीं होती है, क्या होती है, नाभिकीय संलयन होती है। तो ये आपका ऑप्शन नंबर दो गलत है और आपका गलत ही तो पूछ रहा था, तो यही हो जाएगा आपका। तीसरा ऑप्शन देख लीजिए, कह रहा है कि सूर्य तथा पृथ्वी के बीच औसत दूरी जो है ये चौदह दशमलव नौ आठ करोड़ किलोमीटर है, ये आपका बिल्कुल सही है। और नेक्स्ट आपका चार नंबर ऑप्शन है कि सूर्य ग्रहण के समय सूर्य का कोरोना भाग दिखाई पड़ता है। बिल्कुल, जब सूर्य ग्रहण लगता है, पूर्ण सूर्य ग्रहण, तो इसका जो किनारे वाला जो भाग है चमकते रहता है उसको कहा जाता है आपको कोरोना। तो ये आपका हो जाएगा, ये भी सही है। सेकेंड नंबर आपका गलत है। नेक्स्ट प्रश्न है आपका सिक्स नंबर, प्रश्न कह रहा है कि किस कारण से बुध ग्रह पर ग्रहण नहीं लगता है। देखिए आपको बताए थे कि जो बुध ग्रह है ये, ये आपका Sun है, ठीक है, ये क्या है आपका Sun है। Sun से सबसे नज़दीक का जो ग्रह है वो क्या है आपका बुध, यानी कि मरकरी है, ठीक है, ये है आपका बुध ग्रह। और Sun और बुध के बीच में एक भी ग्रह या उपग्रह नहीं आता है, क्योंकि बुध का एक भी उपग्रह नहीं है तो बीच में कहाँ से कोई आएगा। जब बीच में कुछ आएगा ही नहीं तो उपग्रह यहाँ पर ग्रहण कहाँ से लगेगा, है ना। जब बीच में कुछ आता है तब ना ग्रहण लगता है, क्योंकि सूर्य का प्रकाश बुध पर नहीं पड़ता। जब बीच में कोई ऑब्जेक्ट आ जाता, लेकिन बीच में तो कुछ आ ही नहीं रहा है, तो यहाँ पर ग्रहण लगने का कोई सवाल ही नहीं है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, देखिए ऑप्शन पढ़िए समझ में आ जाएगा आपको। कह रहा है कि बुध ग्रह सूर्य के सर्वाधिक निकट है इसलिए ग्रहण नहीं लगता है। दूसरा ऑप्शन कह रहा है कि बुध अपने अक्ष पर झुकाव नहीं है इसलिए ग्रहण नहीं लगता है। देखिए सभी जो ग्रह है वो अपने अक्ष पर झुका हुआ है, तो ये भी ऑप्शन गलत है। कह रहा है कि बुध पर वायुमंडल का अभाव है, ये भी गलत है। उपरोक्त में से कोई नहीं, ये भी आ, हाँ उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका जो आंसर हो जाएगा वो चार नंबर हो जाएगा, क्योंकि जो ऑप्शन है ऑप्शन में वो चीज़ क्लियर नहीं किया गया है। पहला जो ऑप्शन था ये भी आपका गलत ही है, ठीक है, क्योंकि इसका ऑप्शन क्या होना चाहिए कि सूर्य और बुध के बीच में कोई भी ग्रह या उपग्रह नहीं है, इसके वजह से यहाँ पर ग्रहण नहीं लगता है, ठीक। नेक्स्ट प्रश्न चलते हैं आपका सेवन नंबर। सेवन नंबर प्रश्न कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो है वो मेंटल के बारे में असत्य है। देखिए आपको बताए थे कि हमारी जो पृथ्वी है, पृथ्वी तीन परतों से मिलकर के बनी हुई है। जो सबसे ऊपर वाली परत है इसको क्या कहते हैं दोस्तों, भूपर्पटी कहते हैं, है ना, क्रस्ट इसको कहा जाता है। और जो दूसरी जो परत है उसको कहते हैं मेंटल, और जो लास्ट वाला जो परत है उसको कहते हैं कोर। तो ये तीन परतों से बना हुआ है, क्रस्ट, मेंटल और कोर। तो ये मेंटल के बारे में यानी कि दूसरे परत के बारे में आपको पूछ रहा है। अब देखिए यहाँ पर ऑप्शन क्या कह रहा है, कह रहा है कि मेंटल जो है वो पृथ्वी की मध्यवर्ती संरचना है। बिल्कुल सही बात है, मध्यवर्ती संरचना यानी कि बीच वाली संरचना है, ठीक है, असत्य पूछा पूछ रहा है आपको। दूसरा ऑप्शन है कि मेंटल का घनत्व क्रस्ट से अधिक तथा कोर से कम है, तो ये भी आपका बिल्कुल ही सही है, क्योंकि जैसे जैसे हम पृथ्वी के गर्भ की ओर जाते हैं तो क्या होता है, इसकी जो घनत्व है वो क्या हो जाता है, बढ़ते जाता है आपका। तो दूसरा ऑप्शन भी सही है। तीसरा ऑप्शन कह रहा है कि मेंटल का जो निर्माण हुआ है वो मुख्यतः निकेल और लोहे से हुआ है, तो भैया तीसरा नंबर ऑप्शन बिल्कुल आपका गलत है, क्योंकि निकेल और लोहे से आपका आंतरिक भाग का निर्माण हुआ, यानी कि नीफे का निर्माण हुआ है। जो सबसे आंतरिक भाग है ना उसको कहते हैं नीफे, और इसका निर्माण हुआ है आपका निकेल और लोहे से हुआ है। तो तीसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल गलत है। और चार नंबर ऑप्शन क्या था कि मेंटल की जो मेंटल का जो आयतन है वो पृथ्वी के कुल आयतन का तिरासी प्रतिशत है, ये आपका बिल्कुल सही है। तीसरा नंबर ऑप्शन आपका गलत था, एक दो चार आपका सही है। तो आंसर क्या हो जाएगा, थर्ड नंबर।
अगला सवाल है आपका आठ नंबर। आठ नंबर प्रश्न क्या कह रहा है, देखिए कह रहा है कि पूर्ण सूर्य ग्रहण केवल सीमित भू क्षेत्र में ही दिखाई पड़ता है। जी हाँ, आ, जैसे कि कभी भी सूर्य ग्रहण लगता है तो ऐसा नहीं है कि पूरे विश्व में सूर्य ग्रहण लगता है, है ना, पूरे विश्व में सूर्य ग्रहण नहीं लगता है। क्यों? इस चीज़ को समझने के लिए एक है, देखिए ये Sun है, ठीक है, ये आपका हो गया Sun, और बीच में क्या आ जाएगा आपका, moon आ जाएगा, ठीक है, और इधर क्या है आपका, Earth है, यानी कि पृथ्वी है। जब पृथ्वी बीच में आएगा, है ना, तब तो यहाँ सूर्य ग्रहण लगेगा, है ना, क्योंकि सर सूर्य का प्रकाश कहाँ पड़ने लगेगा दोस्तों, moon पर पड़ने लगेगा, क्योंकि इसके सीधे वाला जो भाग है ना और इसके जो सीधे वाला भाग है, यहाँ पर तो प्रकाश नहीं पड़ेगा, सूर्य का प्रकाश यहाँ पर नहीं पड़ पाएगा। और यहाँ पर अगर कोई भी कंट्री आता है, ठीक है, यहाँ पर अगर कोई भी पृथ्वी में, यहाँ पर एक मिनट इसको मैं मिटा देता हूँ, समझ लीजिए, क्योंकि ये सी चीज़ एक बार समझ लीजिएगा ना, ज़िंदगी भर नहीं भूलिएगा, ऐसा चीज़ है ये, ठीक है। देखिए अगर यहाँ पर कोई भी देश आएगा तो ये यहाँ पर क्या होगा, अंधेरा होगा, यानी कि यहाँ पर क्या होगा, सूर्य ग्रहण होगा। लेकिन यहाँ पर जो जो भी देश होगा तो यहाँ पर तो सूर्य का प्रकाश पहुँच जाएगा, है ना, ये तिरछा यहाँ पर पहुँच जाएगा, यहाँ पर भी पहुँच जाएगा, तो यहाँ पर सूर्य ग्रहण नहीं होता। इसीलिए कहा जाता है कि पूरे विश्व में सूर्य ग्रहण नहीं लगता है, है ना, कहीं कहीं आपको सूर्य ग्रहण लगता है। तो इसका कारण मेन यही है कि सूर्य का प्रकाश जो है यहाँ पर आपको तिरछे पहुँच गया, इसीलिए मैं यहाँ पर बड़ा, और क्योंकि Sun आपका सबसे बड़ा है, moon देखिए सबसे छोटा है, और moon से बड़ा क्या है हमारा पृथ्वी है, तो इसको थोड़ा सा हम बड़ा रखें समझने के लिए, ठीक है। तो इसका ऑप्शन आप देख लीजिए क्या क्या हो जाएगा आपका। फर्स्ट ऑप्शन क्या कह रहा था कि पृथ्वी के अनुप्रस्थ परिच्छेद की तुलना में पृथ्वी पर पड़ने वाली चंद्रमा की छाया का आकार क्या होता है, छोटा होता है, यही कारण पूरे विश्व में सूर्य ग्रहण दिखाई नहीं पड़ता है। तो पहला ही ऑप्शन आपका बिल्कुल यहाँ पर सही है, ठीक है। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका एक नंबर। और भी ऑप्शन आप देख सकते हैं, है ना, लेकिन पहला ऑप्शन आपका क्लियर हो गया। नेक्स्ट चलते हैं हम नाइन नंबर। देखिए नाइन नंबर प्रश्न यहाँ पर हम छोड़ रहे हैं क्योंकि इसमें कुछ आपका छूटा हुआ है, ठीक है। चलिए दस नंबर हम प्रश्न देखते हैं आपका। दस नंबर प्रश्न क्या कह रहा है कि निम्न कथनों पर यहाँ पर विचार कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। कह रहा है कि अपसौर अवस्था में पृथ्वी के परिभ्रमण की गति तीव्र होती है। अब देखिए अपसौर कब होता है, अपसौर होता है आपका चार जुलाई को, ठीक है। अपसौर कब होता है दोस्तों, तो अपसौर होता है आपका चार जुलाई को। और चार जुलाई को यानी कि ये आपका क्या है, Sun है, है ना, और ये क्या है आपका पृथ्वी है, ठीक है, ये है क्या आपका Earth है। तो इसकी जो बीच की दूरी है वो क्या हो जाती है, ज़्यादा हो जाती है चार जुलाई को। अगर ज़्यादा हो जाएगी तो इसकी परिभ्रमण गति क्या होगी, क्या होगी, धीमी हो जाएगी ना, यानी कि अपसौर अवस्था में पृथ्वी की परिभ्रमण गति क्या होती है, तीव्र होती है, ठीक है।
धीमी हो जाएगी। यहाँ पर तीव्र नहीं होना चाहिए, यहाँ पर क्या हो जाएगा, धीमा हो जाएगा, क्योंकि ये इसकी जो कक्षा हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा, तो ये ज़्यादा हो जाएगा। और यही होता है तीन जनवरी को। तीन जनवरी को क्या होता है, उपसौर होता है। उपसौर मतलब कि सूर्य और पृथ्वी के बीच की दूरी क्या होती है, कम होती है, तो वहाँ पर यह ये हो जाता है आपका तीव्र। ठीक है, तो पहला जो ऑप्शन है ये आपका गलत है, यहाँ पर तीव्र नहीं होना चाहिए। ठीक है, क्योंकि दूर होगा तो तीव्र कैसे होगा, नज़दीक होगा तब ना तीव्र होगा। ठीक है, चलिए दूसरा ऑप्शन क्या कह रहा था कि पृथ्वी के अक्ष के उत्तरी सिरे को उत्तरी गोलार्ध कहते हैं। बिल्कुल सही है, ये हमारी पृथ्वी है। अब पृथ्वी को दो भाग में आप बांट दीजिएगा, ये जीरो डिग्री ऊपर वाला उत्तरी गोलार्ध और नीचे वाला दक्षिणी गोलार्ध। तो उत्तरी ध्रुव किधर है, ऊपर वाला उत्तरी सिरे को कहते हैं, यानी कि केवल आपका दो यहाँ पर सही है, यानी कि आंसर हो जाएगा आपका आंसर नंबर बी हो जाएगा। ठीक, चलिए नेक्स्ट प्रश्न है आपका ग्यारह नंबर। अगर कोई समस्या हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप पूछ सकते हैं, मैं आपको उसका जवाब दे दूंगा। ठीक है, चलिए ग्यारह नंबर प्रश्न क्या कह रहा है कि वह ग्यारह नंबर प्रश्न है, ये ये जो प्रश्न है दोस्तों ये पिछले वर्ष में आपको पूछे गए हैं सीटेट में, तो ये आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। ठीक है, प्रश्न है कि अपने ग्रह यानी कि पृथ्वी के बारे में निम्नलिखित में से क्या नहीं कहा जा सकता, यानी कि पृथ्वी के बारे में कौन सा कथन जो है वो गलत है, ये आपको यहाँ पर पूछा गया है। एक नंबर ऑप्शन है कि यह ध्रुवों के पास थोड़ी चपटी है। बिल्कुल सही है कि जो हमारी पृथ्वी है ना, ये देखिए ध्रुव के पास यानी कि उत्तरी ध्रुव यहाँ है और दक्षिणी ध्रुव यहाँ है, ये नॉर्थ है ये साउथ है, तो यहाँ पर क्या है थोड़ा सा चपटी है, तो ये आपका बिल्कुल सही है। इसके बीच में उभार है, ये भी आपका बिल्कुल सही है। यह नीला ग्रह कहा जाता है, बिल्कुल है, ये भी आपका सही है, लेकिन यह पूर्णतः गोल है, ये आपका गलत है। पृथ्वी जो है ये पूर्णतः गोल नहीं है, तो आंसर हो जाएगा आपका चार नंबर, ये गलत ही आपको पूछ रहा था। नेक्स्ट देखिए आपका बारह नंबर प्रश्न। प्रश्न है कि निम्न में से कौन सी स्थल मंडल की विशेषता नहीं है। देखिए नहीं वाला ज़्यादा पूछा जाता है, तो नहीं पर थोड़ा सा गौर कीजिएगा क्योंकि नहीं छोटा सा लिखा रहता है और छूट जाता है ना, ध्यान नहीं देते हैं। चलिए तो <clears throat> स्थल मंडल का यहाँ पर विशेषता कौन सा नहीं है ये पूछा गया है। ठीक, चलिए कथन देख, ऑप्शन देख लेते हैं। कह रहा है कि स्थल आकृतियाँ महासागर की सतह पर भी दिखाई जाती है। देखिए स्थल आकृतियाँ महासागर की सतह पर भी पाई जाती है। आ, कौन सा यहाँ पर गलत पूछ रहा था ना, तो ये भी आपका बिल्कुल सही है। स्थल जो है ये तो महासागर के सतह पर भी रहेगा, है ना, स्थल जल पर भी है और आपको स्थल पर भी है, दोनों जगह स्थल है, है कि नहीं। दूसरा ऑप्शन कह रहा है कि इस मंडल में खनिज संपदा भी पाई जाती है। बिल्कुल सही, स्थल मंडल पर ही तो खनिज संपदा, हवा में खनिज संपदा थोड़ी है, है ना, तो स्थल मंडल पर क्या है हमारा खनिज संपदा है। तीसरा है कि पहाड़, पठार और घाटियाँ मिलकर स्थल मंडल का निर्माण करती है। बिल्कुल भैया सही है कि स्थल मंडल पर क्या है, पहाड़ है, पठार है, मैदान है, घाटी है, है ना, नदी है, तालाब है, झील है, झरना है, सब चीज़ है, तो इसको मिलाकर के क्या होता है, स्थल मंडल का निर्माण होता है। चौथा ऑप्शन कह रहा था कि पृथ्वी का संतानवे प्रतिशत जल स्थल मंडल में पाया जाता है। बिल्कुल ही क्या है ये गलत है कि संतानवे प्रतिशत जो जल है स्थल मंडल में पाया जाता है? नहीं, ये तो जल मंडल में पाया जाता है ना, स्थल मंडल में थोड़ी पाया जाता है। तो ये आपका ऑप्शन क्या है, गलत है। तो आंसर हो जाएगा आपका चार, यानी कि गलत ही आपको पूछ रहा था। नेक्स्ट प्रश्न है आपका दोस्तों तेरह नंबर, काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है तेरह नंबर, ध्यान दीजिएगा इस पर। कह रहा है कि जून में लंदन में सुबह कितना बज रहा है, दस बज रहा है, सुबह का दस है ना, तो सुबह का दस बज रहा है। तो भारतीय मानक समय क्या होगा? आपको पता है कि जो लंदन है दोस्तों, है ना, लंदन है, देखिए ये हमारा विश्व है, ये आपका जीरो डिग्री है, ठीक है। लंदन जो है ये जीरो डिग्री देशांतरीय रेखा से गुजरा हुआ है, ये देखिए जीरो डिग्री यहाँ देशांतर हो जाएगा, ठीक है। तो लंदन की ग्रीनविच और भारत जो है आपका यहाँ है साढ़े बिरासी डिग्री, भारत जो है वो साढ़े बिरासी डिग्री, भारत का जो मानक समय रेखा कितना है साढ़े बिरासी डिग्री, और लंदन का मानक समय कितना है जीरो डिग्री। तो भारत जो है लंदन से कितना आगे है? आपको पता है कि जैसे ही ये पूर्वी गोलार्ध में है आपका, तो पूर्वी गोलार्ध में होने की वजह से क्या हो जाता है, समय जुड़ जाता है, और पश्चिमी गोलार्ध में क्या हो जाता है, माइनस हो जाता है। तो भारत किधर है, जीरो के पूर्व में है, तो ये क्या हो जाएगा, समय जुड़ जाता है। और कितना आगे है लंदन से, कितना जुड़ जाता है, तो साढ़े पाँच घंटा आगे है, ठीक है। और क्यों साढ़े पाँच घंटा आगे है, इस चीज़ को मैंने कई बार आपको बता चुका हूँ, एनसीईआरटी बुक पढ़ाए वहाँ भी आपको बता दी है, ठीक है। क्योंकि एक डिग्री को पार करने में कितना लग रहा है, चार मिनट का समय लगता है, ठीक है। एक डिग्री को पार करने में पृथ्वी को चार मिनट का समय लगता है, तो साढ़े बिरासी डिग्री को पार करने में कितना लगेगा, तो ये साढ़े पाँच घंटा लगता है आपका। इसीलिए कहा जाता है कि जो भारत है वो लंदन से कितना आगे है, साढ़े पाँच घंटा आगे है। अब देखिए यहाँ पर लंदन में कितना बज रहा है, तो दस बज रहा है। अब भारत में कितना बजेगा, तो भारत में पूछ रहा है, तो भारत में इसमें साढ़े पाँच घंटा जोड़ देंगे हम, ठीक है। तो दस में अगर साढ़े पाँच घंटा आप जोड़िएगा, ठीक है, दस में है ना साढ़े पाँच घंटा आप जोड़ दीजिएगा तो कितना आएगा, जीरो, यहाँ पर तीन, यहाँ पर पाँच, यहाँ पर पंद्रह, यानी कि पंद्रह बज के तीस मिनट, पंद्रह बज के तीस मिनट यानी कि तीन बज के तीस मिनट, है ना। आंसर हो जाएगा आपका दो नंबर, ठीक है। कितना सिंपल है, है ना। बस साढ़े पाँच घंटा इसमें क्या कर दिए हम, जोड़ दिए, क्योंकि साढ़े पाँच घंटा हम आगे हैं, बस सिंपल, ठीक है। अगर ये चीज़ अभी भी समझ में नहीं आया तो आप बताइएगा, अगले क्लास में इसको समझा देंगे, क्योंकि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ समझने वाला चीज़ है, ठीक है। और बार बार आपको पूछा जाता है, एनसीईआरटी बुक हम पढ़ाए थे वहाँ पर काफ़ी अच्छे तरीके से समझाए हैं, वहाँ पर समझ लीजिएगा, क्योंकि यहाँ ज़्यादा टाइम नहीं है। कह रहे कि निम्नलिखित आरेख में से कौन सा तीर दक्षिण पूर्व दिशा को दर्शा रहा है। अब देखिए दक्षिण, आपको पता है कि हमारा जो ग्लोब होता है, है ना, हमारा जो ग्लोब होता है ऊपर वाला जो भाग होता है ना ये नॉर्थ होता है, ठीक है। और नीचे क्या हो जाएगा, जब ऊपर नॉर्थ है तो नीचे क्या हो जाएगा दक्षिण, इधर क्या हो जाएगा आपको ईस्ट हो जाएगा, और इधर क्या हो जाएगा आपका वेस्ट हो जाएगा। तो इधर कह रहा था दक्षिण पूर्व, तो दक्षिण ये है आपका, और पूर्व किधर है, तो पूर्व ये है, तो दक्षिण पूर्व के बीच में क्या आएगा, ये आएगा, यानी कि डी वाला आएगा। तो दक्षिण पूर्व में कौन सा हो जाएगा, डी। अब देख लीजिए डी किस में है, चार नंबर में है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है आपका पंद्रह नंबर, कह रहा है कि एक मानचित्र एक ऐसे पैमाने का प्रयोग करता है जिसमें मानचित्र एक, मानचित्र में एक सेंटीमीटर धरती पर बीस सेंटीमीटर के बराबर है। देखिए आपका जो मानचित्र है, देखिए मानचित्र हमारा कितना छोटा है, भारत का आप जो मानचित्र देखते हैं वो कितना छोटा है, है ना। भारत का हो, विश्व का हो, बिहार का हो, किसी भी क्षेत्र का जो मानचित्र है वो कितना छोटा है। आखिर उसको बनाया कैसे जाता है? तो बनाया जाता है इसी प्रकार से कि एक सेंटीमीटर, ठीक है, मानचित्र पर एक सेंटीमीटर वो धरती पर कितना है तो बीस सेंटीमीटर के बराबर है। अब कह रहा है कि यदि मानचित्र पर दो स्थान के बीच की दूरी कितनी है, पाँच सेंटीमीटर, एक स्थान मानचित्र पर यहाँ है और एक स्थान मानचित्र पर यहाँ है, और इन दोनों बीच की दूरी कितनी है दोस्तों, पाँच सेंटीमीटर है, ठीक है। तो धरती पर कितनी होगी, तो उसके बीच की वास्तविक दूरी कितनी होनी चाहिए, तो वास्तविक दूरी एक सेंटीमीटर बराबर बीस है तो पाँच बराबर कितना हो जाएगा, सौ हो जाएगा, है कि नहीं। एक बराबर कितना है, बीस है, तो पाँच बराबर बी पचे सौ हो जाएगा आपका, सिंपल, ठीक है। तो इसका कितना आंसर आ जाएगा, सौ, यानी कि आंसर नंबर हो जाएगा आपका थर्ड। नेक्स्ट प्रश्न है आपका सोलह नंबर, कह रहा है कि सूर्य के चारों ओर किसी उपग्रह का मार्ग क्या कहलाता है। सूर्य के चारों ओर, देखिए आपको पता है कि जो हमारा Sun है, है ना, Sun के चारों ओर ग्रह भी चक्कर लगाता है और उपग्रह भी चक्कर लगाता है, ठीक है। और तो उपग्रहों के जो सूर्य के चारों ओर जो उपग्रह जो चक्कर लगाता है उसको क्या कहते हैं, ये प्रश्न है आपका। तो उसको कहा जाता है कक्षा, याद रखिएगा उसको क्या कहा जाता है, कक्षा कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न है आपका सत्रह नंबर। सत्रह नंबर प्रश्न कह रहा है कि पृथ्वी के सबसे निकटतम खगोलीय पिंड कौन सा है। तो पृथ्वी के जो सबसे निकटतम खगोलीय पिंड है दोस्तों वो है आपका चंद्रमा, है कि नहीं। पृथ्वी का जो एकमात्र उपग्रह क्या है हमारा, चंद्रमा है। तो जो चंद्रमा क्या है, सबसे निकटतम खगोलीय पिंड है, ठीक है। चलिए अब अगर दूसरा कह लिया जाए तो वो हो जाएगा आपका शुक्र, ठीक है। दूसरा जो हो जाएगा वो हो जाएगा शुक्र, सबसे नज़दीक का ये खगोलीय पिंड है, ठीक है। पहला हो जाएगा चंद्रमा, दूसरा हो जाएगा आपका शुक्र। नेक्स्ट प्रश्न है आपका अट्ठारह नंबर प्रश्न है कि भूमध्य रेखा नहीं गुजरती है। अब देखिए भूमध्य रेखा की बात कर रहा है, भूमध्य रेखा यानी कि जीरो डिग्री। जैसे ही देखिए ये सभी चीज़ है ना, आपका मानचित्र क्लियर है तो आप कोई भी क्वेश्चन आ जाए कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो जीरो डिग्री को क्या कहते हैं, भूमध्य रेखा कहते हैं, या फिर इसी को क्या क्या कहा जाता है, विषुवत रेखा भी इसी को कहा जाता है, इसी को विषुवत रेखा भी कहते हैं, इसी को भूमध्य रेखा भी कहते हैं, ठीक है। इसी को इंग्लिश में क्या कहते हैं, इक्वेटर कहते हैं। तो भूमध्य रेखा नहीं गुजरती, उत्तरी अमेरिका से गुजरता है भूमध्य रेखा, बताइए। तो उत्तरी अमेरिका से भूमध्य रेखा नहीं गुजरती है आपका, ठीक है। दक्षिण अमेरिका से भूमध्य रेखा गुजरती है, अफ्रीका से भी गुजरती है, और ये तो आपका है ही नहीं। तो देखिए भूमध्य रेखा आपका हो गया, दक्षिण अमेरिका से गुजर रही है, अफ्रीका से गुजर रही है। उत्तर अमेरिका जो है दोस्तों, यहाँ से आपको भूमध्य रेखा नहीं गुजरती है, ठीक है। तो उत्तर, उत्तर अमेरिका से कौन सी रेखा गुजरती है, तो उत्तर अमेरिका से आपको कर्क रेखा गुजरती है, याद रखिएगा, कर्क रेखा यहाँ से होकर के गुजरती है आपका। और तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका, आंसर नंबर एक हो जाएगा। अफ्रीका देखिए ऐसा महादेश है जहाँ से तीनों रेखाएं गुजरती हैं। अफ्रीका ऐसा महादेश है जहाँ से तीनों रेखाएं गुजरती है, जीरो डिग्री भी, साढ़े तेईस डिग्री आपका कर्क रेखा जो है उत्तरी, और साढ़े तेईस डिग्री जो दक्षिण में मकर रेखा है वो भी आपका गुजरती है, ठीक है। तो ये तीनों रेखाएं गुजरती है किससे, तो दक्षिणी ये जो आपका सॉरी अफ्रीका महादेश है, दक्षिण नहीं, अफ्रीका जो महादेश है आपका बीच में, तो अफ्रीका महादेश से गुजरता है आपका तीनों, ठीक है, तीनों रेखाएं। नेक्स्ट प्रश्न है आपका उन्नीस नंबर, सौरमंडल में तीसरा ग्रह कहलाता है। देखिए सौरमंडल में तीसरा ग्रह कहने का मतलब क्या हुआ कि ये तो हो गया आपका सन, ठीक है ना, सन के बाद क्या है आपका बुध है, बुध के बाद क्या है शुक्र, और शुक्र के बाद क्या है आपका शुक्र के बाद क्या है पृथ्वी है। तो तीसरा ग्रह क्या हो जाएगा, पृथ्वी हो जाएगा, यानी कि आंसर नंबर हो जाएगा तीन, है कि नहीं। सिंपल यही आपको पूछ रहा था तीसरा ग्रह, है ना। तो ये तो हो गया सूर्य से दूरी के हिसाब से। अगर यही पूछ लिया जाता कि द्रव्यमान के हिसाब से पृथ्वी का क्रम क्या है तो पाँचवां नंबर पे है, ठीक है, याद रखिएगा। अगला प्रश्न है आपका बीस नंबर, कह रहा है कि पृथ्वी का झुकाव अपने अक्ष पर कितना है, साढ़े तेईस डिग्री है, ठीक है। तो इसका अर्थ क्या हुआ, पृथ्वी का झुकाव अपने अक्ष पर कितनी झुकी हुई है पृथ्वी, साढ़े तेईस डिग्री झुकी हुई है, तो इसका अर्थ क्या हुआ। ऑप्शन देखिए, कह रहा है कि पृथ्वी अपने अक्ष के परितः घूमती है। दूसरा ऑप्शन कह रहा है कि पृथ्वी पर वर्ष भर में मौसम में परिवर्तन होता है। तीसरा है कि पृथ्वी के गोलार्ध इसी के कारण वर्ष के विभिन्न समय में सूर्य के सामने आते हैं और पृथ्वी एक गोल है। देखिए इसका जो आंसर हो जाएगा दोस्तों, राइट आंसर, आंसर नंबर हो जाएगा आपका थर्ड हो जाएगा, ठीक है। इसी के कारण यानी कि विभिन्न का, इसी के कारण वर्ष के विभिन्न समय में सूर्य के सामने आती है। अगला सवाल है आपका ट्वेंटी वन नंबर, कह रहा है कि निम्नलिखित में से ग्रहों का कौन सा संयोजन गैसीय ग्रह कहलाता है। देखिए आपको बताए थे कि जो आउटर प्लेनेट है ये आपका सन है, तो सन के जो चार जो पहले वाला ग्रह है, ठीक है, इसको कहा जाता है आपको आंतरिक ग्रह, है ना, इसको कहा जाता है आपको आंतरिक ग्रह, यानी कि बुध, शुक्र, पृथ्वी और मंगल। इसके बाद है आपका बृहस्पति, शनि, अरुण और वरुण। ये जो चार ग्रह है इसको कहा जाता है गैसीय ग्रह, ठीक है, इसको क्या कहते हैं, गैसीय ग्रह है, ठीक है। चलिए याद रखिएगा। और इसके बीच में क्या है, मंगल और बृहस्पति के बीच में क्षुद्र ग्रह है, ठीक। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, गैसीय ग्रह बृहस्पति शनि, आंसर नंबर हो जाएगा आपका एक नंबर, बृहस्पति, शनि, यूरेनस और नेपच्यून, ठीक है। चलिए यानी कि हिंदी में क्या कहेंगे, अरुण और वरुण हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है आपका बाईस नंबर। देखिए बाईस नंबर प्रश्न थोड़ा सा काफ़ी अच्छा प्रश्न है। यहाँ पर आपको थोड़ा सा मानचित्र दे दिया है, है ना, मैप दे दिया है, इसके बाद इसके द्वारा आपको बनाना है। ये आपका सन है और ये आपका क्या है, पृथ्वी है। कह रहा है कि नीचे दिए गए आरेख एक विशेष पर पृथ्वी की स्थिति को दर्शाता है। A B C D E पृथ्वी पर स्थितियाँ दी गई है, है ना, A B C D E. इधर वाला जो भाग है ना, ये क्या है, अंधेरा है, यानी कि रात वाला भाग है, ठीक है। इधर वाला भाग क्या है आपका, दिन वाला भाग है आपका, ठीक है। चलिए तो पृथ्वी पर स्थितियां दी गई है और कौन सी स्थिति में दिन का प्रकाश जो है सबसे ज़्यादा घंटे तक रहेगा। क्वेश्चन पूछ रहा है आपको कि किस स्थिति में, है ना, दिन का प्रकाश जो है सबसे ज़्यादा समय तक रहेगा। अब देखिए ऑप्शन में क्या दिया गया था, ऑप्शन में दिया गया है आपको सी डी ए बी, यानी कि किस स्थिति में? अगर देखिए आप बी को लेकर के चलते हैं, पृथ्वी कैसे घूमती है, तो पृथ्वी आपको पश्चिम से लेकर के पूर्व की ओर घूमती है, ठीक है। तो देखिए डी जो आपका है, तो डी आपको डी यहाँ पृथ्वी ऐसे घूम रही है, है ना, पृथ्वी क्या पश्चिम से पूर्व की ओर घूम रही है, ठीक है। तो डी जो है ना, इसको यहाँ पर आने में क्या ज़्यादा समय लगेगा, सी को यहाँ आने में थोड़ा सा कम लगेगा और बी को और भी कम लगेगा। यानी कि डी जो है यहाँ पर क्या है, सबसे ज़्यादा घंटे तक यहाँ पर क्या रहेगा, दिन रहेगा। ये सिंपली आपको समझ सकते हैं। आंसर क्या हो जाएगा आपका, आंसर नंबर सेकंड हो जाएगा डी, ठीक है। चलिए इस प्रकार से क्वेश्चन आपको पूछा जाता है हमेशा एग्जाम में फिगर दे करके। नेक्स्ट प्रश्न है आपका तेईस नंबर प्रश्न है कि पिंड जिनमें अपनी उष्मा व प्रकाश नहीं होता है लेकिन वे तारों की रोशनी से चमकता है, उसे क्या कहते हैं। देखिए आपको पता है कि तारे, जो तारे होते हैं ना, इसमें क्या होता है, अपना प्रकाश है, उष्मा है। जैसे कि सूर्य, सूर्य क्या है, एक प्रकार का तारा है, स्टार है, इसका क्या है अपना, इसमें खुद प्रकाश है और खुद उष्मा इसका है, और इसी के प्रकाश से क्या होते हैं, जो ग्रह होते हैं वो क्या होते हैं, प्रकाशित होते हैं। तो आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों आपका, ग्रह हो जाएगा। यानी कि वैसा पिंड जिसमें अपनी उष्मा और प्रकाश नहीं हो लेकिन दूसरे के प्रकाश से क्या होता है, वो प्रकाशमान होता है, वो चमकता है, तो उसको कहते हैं ग्रह, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है आपका ट्वेंटी फोर। ट्वेंटी फोर प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कहाँ सभी अक्षांशों पर दोपहर का सूर्य वर्ष में कम से कम एक बार सीधा ऊपर से चमकता है। देखिए <clears throat> कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है, इस सब जो जितने भी प्रश्न दिए गए हैं ना कॉन्सेप्ट वाला, अगर आपका मानचित्र अगर क्लियर है, अगर आपका ग्लोब क्लियर है, ये जो ग्लोब है आपका क्लियर है, तो ये सब क्वेश्चन कुछ है ही नहीं, चटनी है, ठीक है, चटनी है, ठीक है। तो इसको, इसको कैसे हम सॉल्व करेंगे, कह रहा है कि निम्नलिखित में से कहाँ सभी अक्षांशों पर दोपहर का सूर्य वर्ष में कम से कम एक बार सीधा ऊपर से चमकता हो। तो आपको पता है कि जो आपका सूर्य है, कल भी इसके बारे में थोड़ा सा डिस्कस किए थे, ये जीरो डिग्री है, ये आपका साढ़े तेईस डिग्री है, ठीक है, नॉर्थ, और ये आपका साढ़े तेईस डिग्री है साउथ। इसको कहते हैं कर्क रेखा, इसको कहते हैं मकर रेखा। आपको पता है कि जो हमारा सूर्य है वो आपका है ना, जो सूर्य है वो आपका यहाँ से लेकर के यहाँ तक इसी के बीच में चक्कर लगाता है, तो इसी के बीच में ही लंबवत चमकेगा आपका। तो ऑप्शन देखिए ना, इसी के बीच में ही ना लंबवत चमकेगा, तो ये वाला ऊपर वाला है कर्क रेखा, यहाँ क्या है मकर रेखा। तो ऑप्शन नंबर एक देखिए सिंपली दिया हुआ है कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच में, आंसर निकल गया, कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच में ये लंबवत चमकेगा, कम से कम एक बार जरूर यहाँ पर चमकता है। लेकिन यहाँ जो भूमध्य रेखा है यहाँ पर दो बार चमकता है, क्योंकि यहाँ पर एक बार गया एक बार आया, तो गया आने, आने, आने में जो भूमध्य रेखा है जीरो डिग्री, यहाँ पर दो बार तो मिलेगा ना, तो यहाँ पर दो बार चमकता है। और दो बार कब चमकता है, तो इक्कीस मार्च, ठीक है, इक्कीस मार्च और तेईस सितंबर को दो बार चमकता है। और दो बार जब भूमध्य रेखा पर चमकेगा यानी कि जीरो डिग्री पर चमकेगा तो क्या होगा, दिन रात बराबर होगा, क्योंकि ये बीच में है ना, भूमध्य है, भू नाम ही है, भू मतलब पृथ्वी और मध्य मतलब बीच में है ना, तो बीच में चमकेगा तो क्या होगा, ऊपर बराबर नीचे बराबर, तो दिन रात क्या हो जाएगा, बराबर हो जाएगा। तो इक्कीस मार्च और तेईस सितंबर को क्या होता है, दिन रात बराबर होता है। कर्क रेखा पर कब चमकता है, तो इक्कीस जून को चमकता है, ठीक है। और मकर पर कब चमकता है? तो बाईस दिसंबर को चमकता है आपका, ठीक है। चलिए ये सब चीज़ क्लियर हो जाएगा। इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका? आंसर नंबर एक हो गया, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं आपका ट्वेंटी फाइव नंबर। कह रहा है कि पृथ्वी द्वारा सूर्य के चारों ओर घूमने को क्या कहा जाता है? पृथ्वी जो है क्या है, सूर्य के चारों ओर भी घूमता है। आपको बताए थे कल ही कि जो पृथ्वी की जो गतियां हैं वो दो प्रकार की गति है, एक तो घूर्णन गति, एक है परिक्रमण गति। तो पृथ्वी एक अपने अक्ष पे घूमती है उसको कहते हैं घूर्णन गति, सूर्य के चारों ओर जो घूमती है उसको कहते हैं परिक्रमण गति, ठीक है। तो इसका क्या हो जाएगा, सूर्य के चारों ओर घूम रही है ना, तो इसको परिक्रमण कहेंगे, आंसर नंबर चार, ठीक है। नेक्स्ट है आपका ट्वेंटी सिक्स नंबर, कह रहा है कि विषुव के दिन सूर्य की सीधी किरणें पड़ती है। देखिए विषुव किसे कहते हैं? विषुव का मतलब होता है ना दिन रात बराबर। अब दिन रात बराबर कब होगा? जब जीरो डिग्री पे सूर्य का प्रकाश पड़ेगा। सूर्य का प्रकाश कब पड़ेगा? जब जीरो डिग्री पर ये सूर्य का प्रकाश पड़ेगा, है ना, तो दिन रात क्या हो जाएगा? बराबर होगा, यानी कि भूमध्य रेखा पर प्रकाश पड़ेगा, यानी कि विषुवत रेखा पर प्रकाश पड़ेगा, ठीक है। तो विषुव उसी को कहा जाता है दोस्तों, ठीक है। जब दिन रात बराबर होता है तो उसको विषुव कहा जाता है, ठीक है। ये नाम आप याद रखिएगा, थोड़ा सा टेक्निकल नाम है, ठीक है, ये पूछा जाता है कभी कभी, ठीक है। आंसर हो जाएगा आपका विषुवत रेखा। छब्बीस का हो जाएगा आंसर नंबर दो। नेक्स्ट है आपका सत्ताईस नंबर प्रश्न, कह रहा है कि मानचित्र को समझने की सर्वव्यापी भाषा को समझा जा सकता है। मानचित्र को समझने की सर्वव्यापी जो भाषा है इसको किससे समझा जा सकता है? तो वो है आपका रूढ़ चिन्ह के द्वारा, ठीक है। ये क्वेश्चन थोड़ा सा आप याद रखिएगा, ठीक है। रूढ़ चिन्ह के द्वारा इसको समझा जाता है। आंसर नंबर हो जाएगा आपका थर्ड। सीटेट नवंबर 2012 में ये क्वेश्चन पूछा गया था। नेक्स्ट प्रश्न है आपका ट्वेंटी एट नंबर, बिग बियर एक उदाहरण है। देखिए बिग बियर के बारे में कल बताए थे, जैसे कि सप्तर्षि है ना, सप्तर्षि जो है सात, जो सात तारों का जो समूह है, है ना, सप्तर्षि, इसी को बिग बियर भी कहा जाता है, ठीक है। तो ये जो है सप्तर्षि, यानी कि इसको कहेंगे हम तारों का समूह, ठीक है। बिग बियर को क्या कहेंगे? तारों का समूह, यानी कि सप्तर्षि भी क्या है, सात तारों का समूह है, या फिर इसी को बिग बियर भी कहा जाता है, ठीक है। आंसर हो जाएगा आपका तारों का समूह, आंसर नंबर थर्ड। नेक्स्ट है ट्वेंटी नाइन प्रश्न, ट्वेंटी सॉरी ट्वेंटी नाइन नंबर प्रश्न है कि पृथ्वी से चंद्रमा का केवल एक ही भाग दिखाई देता है। कल ही बताए थे कि पृथ्वी से चंद्रमा का एक ही भाग हम देख सकते हैं, क्यों? क्योंकि जितने समय में पृथ्वी का चक्कर लगाता है ये चंद्रमा, उतने समय में अपने अक्ष पर भी घूमता है, और यही कारण है कि एक ही भाग हम देख पाते हैं, ठीक है। तो अब देख लीजिए ऑप्शन क्या हो जाएगा और कितना प्रतिशत देख पाते हैं, तो उनसठ प्रतिशत हम भाग देख पाते हैं, ठीक है। सबसे पहले व्यक्ति कौन पहुंचे थे? नील आर्मस्ट्रॉन्ग, है ना। और चलिए तो यहाँ पर ऑप्शन देखिए, कह रहा है कि ऑप्शन नंबर एक क्या कह रहा था कि चंद्रमा का दूसरा भाग केवल दिन के समय पृथ्वी की ओर होता है, ये गलत है। चंद्रमा का दूसरा भाग केवल अमावस्या के समय, ये भी गलत है। चंद्रमा को पृथ्वी के चारों ओर चक्कर लगाने में तथा अपने अक्ष पर घूमने में समान समय लगता है, भैया ये आपका बिल्कुल ही सही है। आंसर हो जाएगा आपका उनतीस का तीन नंबर, ठीक है।
देखिए कॉन्सेप्ट क्लियर है तो देख रहे हैं कितना खटाखट आपका निकल रहा है, है ना, आपको भी मज़ा आ रहा होगा। तो इसलिए कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए कल वाला क्लास जरूर देखिएगा, ठीक है। डेली आपका क्लास चलता है नौ बजे से, है ना, तो आप नौ बजे डेली आपका आ जाइएगा। जब तक आपका एग्जाम नहीं खत्म हो जाता है तब तक आपका डेली ये क्लास चलते रहेगा, ठीक है। क्लास आपका जब एग्जाम शुरू हो जाएगा सोलह दिसंबर से, उसके बाद भी ये क्लास चलेगा, क्योंकि क्योंकि जो आपको पूछा जाएगा उसको भी सोल्यूशन कराया जाएगा, ठीक है। कि क्योंकि इस बार तो ऑनलाइन एग्जाम हो रहा है, तो ऑनलाइन में तो आपको बहुत सारे सिटिंग में एग्जाम होगा ना, तो जो भी आपका एग्जाम में क्वेश्चन आते रहेंगे उसको भी हम यहाँ पर देखते रहेंगे। चैनल पर नए होंगे तो चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब करिएगा दोस्तों। चलिए देखिए तीस नंबर प्रश्न क्या कर रहा है कि पृथ्वी जो है अपने अक्ष पर घूमती है। ये तो काफ़ी सिंपल प्रश्न है, पश्चिम से पूर्व की ओर घूमती है, है ना, ठीक है, पश्चिम से पूर्व की ओर घूमती है आपका। नेक्स्ट प्रश्न है आपका इकतीस नंबर, कह रहा है कि पृथ्वी दिन क्या कहलाता है। पृथ्वी दिन किसको किसे कहा जाता है? देखिए पृथ्वी दिन किसे कहते हैं, तो आपको पता है कि जो हमारी पृथ्वी है ये 24 घंटे में अपने अक्ष पर एक चक्कर घूमना घूम जाती है, उसी को क्या कहते हैं, दैनिक गति भी कहते हैं, उसी को पृथ्वी दिन भी कहते हैं। तो दैनिक गति या पृथ्वी दिन दोनों एक ही चीज़ लगभग होता है, यानी कि इसका हो जाएगा आपका पृथ्वी द्वारा अपने अक्ष पर घूमने में लिया गया समय, ठीक है। तो अक्ष पर घूमने में कितना समय लगता है, चौबीस घंटा यहाँ पर समय लगता है आपका, है ना। चलिए नेक्स्ट प्रश्न चलते हैं आपका बत्तीस नंबर, कह रहा है कि पृथ्वी एवं सूर्य के मध्य अधिकतम दूरी की स्थिति को किस नाम से जाना जाता है। तो आपको पता है कि पृथ्वी और सूर्य की जो अधिकतम दूरी होती है कब होती है, यह है आपका Sun, ठीक है, यह है आपका Earth यानी कि पृथ्वी। तो इसके बीच की अधिकतम दूरी कब होती है, चार जुलाई को होती है, है ना, चार जुलाई को। इसको क्या कहा जाता है, अप सौर। कल ही बताया था ना, अप मतलब ऊपर, यानी कि दूर ज़्यादा है तो इसको ऊपर में है, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा आपका सेकेंड नंबर। और नज़दीक वाले को क्या कहते हैं, उपसौर। ये कब होता है, तो तीन जनवरी को होता है, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न है आपका तैंतीस नंबर, कह रहा है कि पृथ्वी की सबसे आंतरिक परत मुख्यतः बनी हुई है। आपको बताए थे कि जो हमारी पृथ्वी है ये तीन परतों से मिलकर के बनी हुई है। तो सबसे ऊपर वाले क्रस्ट है, फिर मेंटल है, फिर कोर है। तो कोर जो है किससे मिलकर के बनी है, तो निकल और लोहा से मिलकर के बनी हुई है आपका। आंसर नंबर हो जाएगा आपका सेकेंड। नेक्स्ट प्रश्न है आपका थर्टी फोर, कह रहा है कि अपने अक्षीय समतल, अपने कक्षीय समतल पर पृथ्वी के अक्ष का झुकाव कितना कोण होता है। देखिए अपने कक्षीय समतल पर पृथ्वी के अक्ष का झुकाव पूछ रहा है, तो अक्ष का झुकाव कितना है, पृथ्वी अपने अक्ष पर कितनी डिग्री झुकी हुई है, साढ़े तेईस डिग्री झुकी हुई है, है कि नहीं। अपने अक्ष पे कितना डिग्री झुकी हुई है, तो साढ़े तेईस डिग्री झुकी हुई है। आंसर नंबर हो जाएगा आपका एक नंबर, ठीक है, चौंतीस का एक। चलिए चौंतीस हो गया, पैंतीस नंबर चलते हैं हम। प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक केवल तटीय क्षेत्रों में अत्यधिक विनाश कर सकता है। देखिए तटीय क्षेत्र में, अब मान लिया जाए कि ये क्या है आपका भारत है, तो भारत का ये तटीय इलाका है, है कि नहीं, भारत का ये तटीय इलाका है। तो तटीय इलाका में देखते हैं दो हज़ार चार ईस्वी में ज़बरदस्त क्या आया था, सुनामी आया था, और सबसे ज़्यादा अभी तक भयंकर सुनामी उसको माना जाता है। तो सुनामी से जो होता है ना तटीय क्षेत्र में सबसे अधिक क्या हो जाता है, क्षति पहुँच सकता है। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, आंसर नंबर एक हो जाएगा पैंतीस का, ठीक है, तटीय क्षेत्र में सुनामी।
नेक्स्ट है थर्टी सिक्स नंबर, कह रहा है कि सॉरी हाँ प्रश्न है कि पृथ्वी ग्रह की संरचना में मेंटल के नीचे क्रोड निम्नलिखित में से किस एक से बना हुआ है? तो क्रोड अभी बताया था ना, क्रोड जो है मेंटल के नीचे जो आपका क्रोड है ये किस चीज़ से बना हुआ है बताइए? तो लोहे से बना हुआ है, है ना, लोहा और निकल से का बना हुआ है। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका थर्ड नंबर, ठीक है। चलिए ये यूपी टेट में, उत्तराखंड टेट में आपको पूछा गया था। नेक्स्ट प्रश्न है आपका थर्टी सेवन कि भू पर्पटी में वह स्थान जहां से भूकंपीय तरंगे आरंभ होती है। कल बताया था दोस्तों कि जहां से भूकंपीय तरंगे आरंभ होगी उसको कहेंगे उद्गम केंद्र, ठीक है। जहां से भूकंपीय तरंगे आरंभ होती है उसको कहते हैं उद्गम केंद्र, ठीक है। और जहां पर पृथ्वी पर सबसे पहले जो अनुभव किया जाता है उसको क्या कहते हैं? अधिकेंद्र। पृथ्वी पर अगर पूछता कि सबसे पहले कहाँ पर अनुभव किया जाएगा तो अधिकेंद्र पर, और सबसे अधिक जो नुकसान होता है कहाँ पर होता है तो अधिकेंद्र पर ही होता है। तो आंसर हो जाएगा आपका आंसर नंबर चार, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है आपका थर्टी एट नंबर। थर्टी एट प्रश्न का आ रहा है कि पृथ्वी से चंद्रमा का केवल एक ही भाग दिखाई पड़ता है, ऐसा क्यों है? तो अभी आपको बता दिए थे है ना कि पृथ्वी से चंद्रमा का केवल एक ही भाग क्यों दिखता है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, यानी कि चंद्रमा चंद्रमा जो है पृथ्वी का एक चक्कर पूरा करने में जितना समय लेता है उतने ही समय में अपने अक्ष पर भी एक चक्कर लगाता है, और यही कारण है कि चंद्रमा, हम पृथ्वी से चंद्रमा का केवल एक ही भाग देख पाते हैं, वो कितना प्रतिशत, तो उनसठ प्रतिशत। ये क्वेश्चन आपका रिपीट हो गया है, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न है आपका थर्टी नाइन, कह रहा है कि पृथ्वी को भूआभ के रूप में वर्णित किया जाता है। देखिए पृथ्वी को भूआभ के रूप में वर्णित क्यों किया जाता है, तो ऑप्शन देखिए, पृथ्वी की दो तिहाई सतह जल से ढकी ढकी हुई है, ये आपका नहीं होगा। दूसरा ऑप्शन है कि जीवन के लिए अनुकूल परिस्थितियां केवल पृथ्वी पर पाई जाती है। पृथ्वी ध्रुवों के पास थोड़ी चपटी है, पृथ्वी न तो अधिक गर्म है और न ही अधिक ठंडी है। इसका आंसर क्या हो जाएगा बताइए। देखिए इसका जो भूआभ का मतलब ये होता है कि यानी कि पृथ्वी जो है हमारा ये ध्रुव के पास थोड़ा सा क्या हुआ है, ये चपटा है, यानी कि पृथ्वी क्या है पूरी तरह से गोल नहीं है, इसको कहा जाता है। अगर आपसे कभी क्वेश्चन पूछ भी लिया जाए कि पृथ्वी की आकृति कैसी है तो भूआभ की आकृति की है, ठीक है। ये आपको ऑप्शन में आपको मिल जाएगा कभी कभी, तो ये आप याद रखिएगा। पृथ्वी की आकृति कैसी है, भूआभ, यानी कि आकृति विहीन है, ठीक है, इसकी कोई आकृति नहीं है, ये ध्यान रखना है। गोल और चपटा और लंबा चौड़ा कुछ नहीं है, ठीक है, भूआभ की आकृति हमारी पृथ्वी। नेक्स्ट प्रश्न है आपका चालीस नंबर। प्रश्न है कि ग्रहों के निम्नलिखित समूहों में से किस समूह के चारों ओर छल्ले हैं। अब देखिए कल आपको बताए थे कि जो शनि ग्रह है, है ना, जो शनि ग्रह है इसके चारों ओर छल्ले हैं, और आपका यूरेनस, यूरेनस के भी चारों ओर आपका छल्ले है, लेकिन यहाँ पर बृहस्पति के भी चारों ओर छल्ले देखने को मिलता है। तो आंसर हो जाएगा आपका आंसर नंबर चार, यानी कि शनि, बृहस्पति और यूरेनस। देखिए यहाँ पर ऑप्शन से भी आप यहाँ पर छाट सकते थे, मंगल के बीच में नहीं है और शनि के, शुक्र के बीच में भी नहीं है, मंगल के बीच में नहीं है। तो एक, एक ऑप्शन आपका बचा था चार नंबर, यानी कि शनि, बृहस्पति और यूरेनस, इसके चारों ओर क्या है तो छल्ले पाए जाते हैं, ठीक है, याद रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न था। नेक्स्ट प्रश्न है आपका प्रश्न नंबर फोर्टी वन।
फोर्टी वन नंबर प्रश्न है कि यूराल पर्वत अलग करता है। देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि यूराल पर्वत किसको अलग करता है। तो यूराल पर्वत तो ये तो खैर आपका क्वेश्चन ये सौरमंडल से संबंधित नहीं है, है ना, तो इसको चलिए आपको बता देते हैं कि यूराल जो पर्वत है ना ये आपको पड़ता है यूरोप में, ठीक है। ये कहाँ पड़ता है? यूरोप में, और यूरोप और एशिया को ये अलग करता है। आपका आंसर हो जाएगा आपका आंसर नंबर चार, ठीक है। यूराल पर्वत किसको अलग करता है? तो ये आपका यूरोप और एशिया को अलग करता है ये यूराल पर्वत, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न है दोस्तों आपका forty two number, forty two number प्रश्न क्या कर रहा है, और ये जो प्रश्न है ना आज का लास्ट प्रश्न है, ठीक है, आज का लास्ट प्रश्न है। और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक कीजिएगा, जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि इसी प्रकार से आपका क्लास रेगुलर चलते रहेगा जब तक आपका पूरा सोशल साइंस खत्म ना हो जाए, जब तक आपका एग्जाम ना खत्म हो जाए, ठीक है। चलिए तो देखिए प्रश्न क्या कह रहा है कि पृथ्वी दिन की परिभाषा है, बताइए। इसका जो आंसर है ना आपको नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। आप लोग कमेंट क्यों नहीं करते हैं, कमेंट कीजिए, है ना, कमेंट कीजिए कि इसका आंसर क्या होगा, ठीक है। और किसी प्रकार का अगर दिक्कत हो तो भी कमेंट कीजिए, ठीक है, वो उसको आपको समझाया जाएगा, बताया जाएगा, ठीक। चलिए तो इसकी पृथ्वी दिन क्या है, इसकी परिभाषा क्या है, ये आपको बताए थे अभी। ये पृथ्वी दिन पीछे भी आया था क्वेश्चन और ये फिर से क्वेश्चन रिपीट हो गया, इसका बस आपको कमेंट करना नीचे में इसका आंसर क्या होगा। तो आज इतना ही रहने देते हैं दोस्तों, फिर हम अगले क्लास में कल हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, तो कल हम लोग पढ़ने वाले हैं ग्लोब, ठीक है, कल हम लोग पढ़ने वाले हैं ग्लोब, और ये ग्लोब काफ़ी इंपॉर्टेंट कल हम लोग होगा आपका। ग्लोब से संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण फैक्ट हैं वो आपको यहाँ पर क्लियर हो जाएगा, ठीक है। ग्लोब से संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण फैक्ट है इसको हम कल क्लियर कर लेंगे, क्योंकि ग्लोब से आपका फिक्स है दो से तीन प्रश्न आपको पूछा जाएगा। और कल जो ग्लोब होगा तो कल आपका क्वेश्चन आंसर भी हम लोग कर लेंगे और आपका यहाँ पर पूरा थ्योरी भी कल पढ़ लेंगे, यानी कि दोनों चीज़ आपका कल हो जाएगा, क्योंकि ग्लोब जो है ज़्यादा बड़ा चैप्टर नहीं है, छोटा सा चैप्टर है आपका, है ना। तो यहाँ पर दोनों कल आपका कर लेंगे। चलिए तो आज इतना ही रहने देते हैं, फिर कल मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो अच्छा लगा हो एक लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। और इसका पीडीएफ आपको मिल जाएगा Teligram चैनल पर। धन्यवाद दोस्तों, फिर मिलते हैं कल। Good bye and take care.